यह रहा हमारा परसाद जो काल मेरे बाबाबा पे चड़ेगा इस मंदर की खास बात यहां पर आप इसी भी दोस्त को खतम कर सकते हैं पूजा पाट करवा के तो यह गाइस वल्कम बैक तो मैश्चनम अभी हम है महाकाल की नगरी उज्यान सहर में मुझ्यान मुझ्यान से आने के लिए आपको वहां से 2 किलिमेटर मंदिर है और आप मंदिर से 2 के मंदिर पीछ नदी सिपरा नदी करके करने फिर मंदिर चलेंगे अब घाट पर ब्रस भी करनी की सुल्जा उप्लाद नहीं है इसलिए आप रास्ते हीं करके आए यहां पे घाट स्वक्ष है साथ उत्रा भी है पानी बढ़ा हुआ है पहले से अब इदर भी नहा सकते हैं और उस साइड भी नहा सकते हैं नहाने के बाद जल लेके महाकाल बाबा पर अर्पित होगा हम लोग पहुंच चुके हैं अस्तान करने के लिए पर रोज़द भी नहाएंगे उस पाद हम नहाएंगे हमारा अस्तान हो चुका है और जल लेकर हम लोग चल दिये हैं यह बाबा के दर्शन करने अजल जड़ाने वैसे आप इस टाइम है तो सावधानी बढ़ते क्योंकि पानी हमेशा आप दाउन होते रहता है कल पानी रोट के ऊपर तक चला गया था और नेक्ट टाइम में पा कि सामने यह रोड मंदीर को जाएगा अभी टाइम हो रहा है दस होलो का लेट हो जुगा अब जाने से लिए सामने मंदीर है कि अधिक आए कि अधिक का अधिक है कि हमारा दर्शन हो गए अच्छे से और जल्वी चाड़ा लिया अफुली और प्रिक कर लिए और मैं आपको कुछ नजार देखा था हूं कोरीडोर का और मंदीर का अंदर का बाहर का इतना भीर था भी आज बुद्ध बार इसने थोड़ा सकाम भीर है वैसे भीर तो है सावन का महिना चल रहा है मंदे को आते जाते क्राउड मिलता आपको यहां पूरा मंदीर परिशार भरा हुआ है भीर से अब मंदीर परिशार में बहुत सारे मंदीर है और आप कंटिनू एक एक करके पुजा करते रहा गएं तो बहुत टाइम लगा मानेता यह है कि यहां से पूजा करने के बाद आपको काल भाइरों का दर्सम करना आवस्यक होता है इसी से यात्रा पूरी होती है यहां से काल पहर बाबा का मंदिर की दूरी एक रॉक्स 15 किलमेटर करीम में है अब को आधे घंटे लग जाएंगे अगर चलते हैं अगर वाकिंग जाना चाहते हैं तो भी जा सकते हैं कि यहां पर वारानसी काशी के तरफ यहां पर बनाया हुआ है मैं को दिफार हैं कोई दोर का छोटा सच्छलाग अगर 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 यह बहुत खूब सूरत है यहां पर सारे देवी देवताओं के मूर्थी बने हुए हैं बड़े बड़े विसाल विसाले स्केटिट टाप के मूर्थी है और खूब सर्त भी है अच्छा लगता है यहां बद देख के सांती थूरा सथ है मजा आ अगया अब एक कोईडर अब आपको देखा रहा हूं है कि अब आपको अब को एक को अच्छा पार्क है श्टैची बना हुआ खेस्ट और ग्रीन सर्किल है भी पार्क इतर बनाया हुए जब दरसंकर करके निकल जुके अब आएंगे यहां से काल भर मंदिर के पासे जोकी जोकी दस किलिमेटर दू और पकरके यहां से जाएंगे आप यहां पर आके बार्गेनिंग कर सकते हैं क्योंकि आप प्राइस हाई है अब हम लोग परसाद पर एक्सपेंसिव है अगर आप दारू चलान चाहते हैं वाइन ले सकते हैं यहां के परसाद हुआ है हमने भी लिया है एक परस्ट टाइम दारू लिए हुए हैं वह बाबा का परसाद है इसलिए चढ़ाएंगे और सब में बाट यह रहा हमारा परसाद जो काल पर बाबा पर चढ़ेगा बैक पर नाम हमें पता नहीं तरह जो मिला वो ले लिए यहां पर अच्छा कासा लंबा लाइन लगा हुआ सरकिल सरकिल करके घूमना घूमना हमें घूम रहा हैं अगर आप इस सीजन में आते हैं यहां पर आपको जीड का सामन तो करना ही प्रहेगा तो बाबा का दर्सन करने हैं हम लोग भी लाइन में हैं अब अधर आगे भी लाइन है परिसर के अंदर सब के हाथ में एक बोतल है और एक एक्ष्ट्रा पानी का भी बोतल हुआ दोने मिक्स करने के लिए बाबाब चढ़ा के पीने के लिए हमारा काल भाबा का दर्शन अच्छे से हो गया परसाद भी चढ़ा दिये यहां के मन्यता ही है कि अब परसाद दारू पीते हैं तो पीजे यह नहीं तो किसी और में बाट दीजिए हम लोग बाट देंगे काल भार को दर्शन करने के बाद आप जाएंगे मंगलनाथ के दर्शन करने मंगलनाथ के मंगलनाथ मंदिर करक रखा पर इस्तित्य लाइन होता है ना पर रखा उसी पर मंदिर बना हुआ है कि यही है मंगलनाथ मंदिर इसमें हम लोग पूजा करने जाएंगे दर्शन अब दिखांगा विडियो है अग्या हुआ कि इस मंदर की खास बात यह है कि यहां पर आप इसी भी दोस को खतम कर सकते हैं पूजा पाट करवा के यहां पर फिक्स रेट बना हुए जारे सो एक पूजा करवा के खतम कर सकते हैं यहां पर हर मंगल बार को दई भात से पूजा होता है यहां के विशेश प्रसाद है यही है मंगलनाथ मंदिर कद्वार्व हुए इसी के अंदर स्विलिंग साथ हुए अधर नाथ मंदिर किनारे बता हुए और आपको महा कालेशवार मंदिर भी श्रीप्रा नदी केहीं किनारे नदी चारो तरब भूआ हुए गोल गोल तरके सारे मंदिर को किनारे किनारे है आशी बांग बांग बुरू